नमस्कार फ्रेंड्स, मैं डॉक्टर अंशु तोमर एक बार फिर से आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ और आशा करती हूँ कि आप सब लोग अच्छे स्वास्थ्य से होंगे और अपनी लाइफ, हेल्दी लाइफ एक स्पेंड कर रहे होंगे। अपेंडिक्स, आज मैं कुछ इसी टॉपिक पर आपके साथ बातें करने जा रही हूँ। अपेंडिक्स क्या होता है और इसके लोगों में क्या क्या मिथ्स हैं, इसका अगर इसमें कुछ प्रॉब्लम हो जाए तो वो कैसे ठीक की जा सकती है, होम्योपैथिक मेडिसिन्स क्या क्या आप इसमें ले सकते हैं, आज मैं सब वही आपके साथ डिस्कस करूँगी। और अगर आप जानकारी चाहते हैं तो कृपया वीडियो के एंड तक बने रहें और एक अच्छी जानकारी आज मैं आपके सामने प्रस्तुत करती हूँ। आगे चलने से पहले आपसे बहुत बहुत गुजारिश करना चाहूँगी कि अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल अवश्य सब्सक्राइब करें और अगर आपको मेरी पोस्ट अच्छी लगती है तो शेयर करना ना भूलें। अपेंडिक्स अपेंडिक्स होता क्या है? देखिए, अपेंडिक्स ऐसा नहीं है कि एक बीमारी का नाम है, जो कि एक धारणा है। लोग समझते हैं कि अपेंडिक्स एक बीमारी का नाम होता है, हालांकि एक बीमारी नहीं होती है। ये एक, ये मान लीजिए जैसे कि ऑर्गन है, एक हमारे शरीर का हिस्सा होता है। ये आंतों के बीच में एक छोटा सा टुकड़ा पाया जाता है जो कि छोटी आंत और बड़ी आंत के बीच में होता है और इसमें हमारे स्वास्थ्य के लिए, हमारी पाचन क्रिया के लिए जो अच्छे बैक्टीरिया की ज़रूरत पड़ती है, वो बैक्टीरियाज इसमें अपेंडिक्स में पाए जाते हैं। लेकिन अगर इसका इन्फेक्शन हो जाता है तो वो एक मेडिकल कंडीशन होती है जिसे हम अपेंडिसाइटिस बोलते हैं। अपेंडिसाइटिस के अब कारण क्या-क्या हो सकते हैं जिससे कि अपेंडिक्स का इन्फ्लेमेशन हो गया है या आपको दर्द अनुभव हो रहा है, उल्टी लगने वाली है और आप बहुत असहनीय महसूस कर रहे हैं। तो कॉजेस, सबसे पहली चीज़ आती है अगर स्टूल या आपका शौच, हार्ड स्टूल या बहुत सख्त शौच आपका ओपनिंग जो अपेंडिक्स के अंदर ओपनिंग्स पाई जाती हैं, अगर उन ओपनिंग्स में वो अटक जाए तो उसकी वजह से अपेंडिसाइटिस की प्रॉब्लम हो सकती है। इसके अलावा जो अपेंडिक्स के अंदर की दीवारें होती हैं, वॉल होती हैं, अगर उनमें जो टिश्यू है वो बढ़ जाए, किसी तरीके से एनलार्ज हो जाए तो आपको अपेंडिसाइटिस हो सकता है। इसके अलावा अगर आपको इन्फ्लेमेटरी बाउल डिजीज़ है, बहुत दिनों से आपको बार-बार शौच की या फिर कॉन्स्टिपेशन यानी कि कब्ज़ की शिकायत बनी हुई है, या तो आप शौच बार-बार जा रहे हैं या फिर आपको कॉन्स्टिपेशन मतलब डायरिया या कॉन्स्टिपेशन है, ये दोनों ही अपेंडिसाइटिस का कॉज हो सकते हैं।
अगर आपको अपेंडिसाइटिस है तो कुछ ऐसी चीज़ें जिनको आप डाइट में इंक्लूड करके उसके पेन को कम कर सकते हैं, वो हैं जैसे गाजर आप खाइए, आप खीरा खाइए, चुकंदर को अपनी डाइट में शामिल कीजिए और अगर आप इसको चबा कर नहीं खा पा रहे हैं तो आप इनका जूस का सेवन भी कर सकते हैं। इसके अलावा आपको ग्रीन टी आप लें। ग्रीन टी में एंटी इन्फ्लामेटरी प्रॉपर्टीज़ होती हैं जो कि आपके जो अपेंडिक्स का इन्फ्लेमेशन है उसको कम करेंगी और आपको आपके दर्द में भी राहत देगी। इसके अलावा वो सारी चीज़ें जिसमें फ़ाइबर की मात्रा ज़्यादा पाई जाती है, जैसे कि फ्रेश फ्रूट्स हैं, वेजिटेबल्स हैं, इनको भी रिकमेंड किया जाता है। अगर आपको अपेंडिसाइटिस की प्रॉब्लम है आप इनको खाइए, इससे आपको कब्ज़ की शिकायत नहीं होगी और आपका रेगुलर पेट साफ़ होगा, जिससे कि आगे आपका इन्फ्लेमेशन नहीं बढ़ेगा और आपके दर्द में, आपके अपेंडिसाइटिस की प्रॉब्लम में आपको राहत मिलेगी। एक ऐसी कंडीशन जहाँ पर इमरजेंसी हो जाती है कि आपको अब सर्जरी ही करानी है, आपकी मेडिसिन्स पर आपकी डिपेंडेंसी नहीं होनी चाहिए, चाहे आप एलोपैथिक ले रहे हैं या Homeopathy ले रहे हैं या आयुर्वेदिक ले रहे हैं। वो कंडीशन बताने से पहले मैं आप सब लोगों का हाथ जोड़ के धन्यवाद करना चाहूँगी। बहुत ही कम समय में आप लोगों ने मेरी बहुत बड़ी यूट्यूब फैमिली बन गए हो आप लोग और आप मेरी हेल्प कर रहे हो, जिससे कि मैं आपको अच्छी से अच्छी वीडियोस प्रोवाइड कर पा रही हूँ। और आपके धन्यवाद के साथ ही मैं जो लोग मेरी वीडियो देख रहे हैं और जिन्होंने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है उनसे भी गुजारिश करना चाहूँगी, प्लीज़ अगर आपको मेरी वीडियोस अच्छी लगती हैं, हेल्पफुल और इन्फॉर्मेटिव लगती हैं तो इन्हें प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर करें मेरा चैनल। मैं बात कर रही थी उस मेडिकल इमरजेंसी की जहाँ पे आपको तुरंत मेडिसिन्स की डिपेंडेंसी छोड़कर आपको सर्जरी करवानी पड़ती है। वो है अगर आपका अपेंडिक्स रप्चर हो जाता है, ये एक मेडिकल कंडीशन हो जाती है, क्योंकि इसमें जो इन्फेक्शन है वो एब्डोमेन के बाहर भी, मतलब पूरे एब्डोमेन में स्प्रेड होने लगता है और टॉक्सिन्स उसके पूरे एब्डोमेन में फैल जाते हैं, जिससे कि आपकी लाइफ पर भी प्रॉब्लम आ सकती है, आपकी लाइफ थ्रेटनिंग कंडीशन वो हो जाती है। अब जहाँ तक बात आती है कि अपेंडिसाइटिस में Homeopathy में क्या-क्या संभावित मेडिसिन्स हैं जो कि आप ले सकते हैं। मेडिसिन्स का नाम लिखिए, प्लीज़ ध्यान से लिखिएगा, मैं स्पेलिंग भी आपको बता रही हूँ, पेन लीजिए और नोट कीजिए। पहली मेडिसिन का नाम है Iris tenax, I R I S T E N A X, one X. इसमें से आपको चार-चार गोली दिन में तीन बार लेनी होगी और ऊपर से हल्का गर्म पानी आपको पीना होगा। दूसरी मेडिसिन का नाम है Dioscorea villosa mother tincture. Spelling लिखिए D I O S C O R E A V I L L O S A mother tincture. तीसरी मेडिसिन का नाम है echinacea mother tincture, E C H I N A C E A Q. ये जो दोनों मेडिसिन है, डाइस्कोरिया मदर टिंचर और एकिनेशिया मदर टिंचर, इन दोनों में से बारह बारह बूंद दिन में तीन बार हल्के गर्म पानी में से आपको लेनी होंगी। लास्ट मेडिसिन का नाम है ब्रायोनिया थर्टी। ब्रायोनिया की स्पेलिंग होगी B R Y O N I A, bryonia thirty आप उस केस में भी ले सकते हैं। वैसे तो दो टाइम आपको दो दो बूंदें हल्के गर्म पानी में सुबह शाम लेनी ही है, लेकिन अगर आपका अपेंडिसाइटिस का दर्द बहुत ज़्यादा बढ़ रहा है और आपको चलने फिरने में भी दिक्कत हो रही है तो आप इसको रिपीट भी कर सकते हैं। तो ये थी आज की मेरी एक छोटी सी मेरी कोशिश कि अगर आपको अपेंडिक्स से, अपेंडिसाइटिस से कोई प्रॉब्लम है, परेशानी है, तो मैं आपकी मदद कर सकूं। आशा करती हूँ कि ये पोस्ट आपके हेल्पफुल होगी। इसी के साथ मैं आपसे आज्ञा चाहूँगी और अगर आपको अच्छी लगती है मेरी पोस्ट्स तो प्लीज़ मेरा चैनल सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।